प्रधानमंत्री narendra modi ने कोरोना वायरस को लेकर दूसरी बार मंगलवार को देश को संबोधित किया। Pm Modi ने कहा कि जनता कर्फ्यू की सफलता के लिए देश की जनता बधाई के पात्र है। Pm Modi ने अपने संबोधन में कहा, आज रात 24 मार्च 12 बजे से देश के हर हिस्से में लॉकडाउन किया जा रहा है। उन्होंने इसे एक तरह का कर्फ्यू ही बताया। ये जनता कर्फ्यू से ज़्यादा सख्त होगा। कोरोना महामारी को रोकने के लिए ये लॉकडाउन ज़रूरी है। सामाजिक दूरी ही कोरोना से बचने का एकमात्र उपाय है। आपकी गलत सोच देश को मुश्किल में झोंक देगी। घर के बाहर आपका एक कदम कोरोना को बुला लेगा। पीएम ने कहा कि कोरोना ने आपके घर के बाहर एक लक्ष्मण रेखा खींच दिया है। आपको याद रखना है कि घर के बाहर जाने वाला आपका एक कदम कोरोना जैसी गंभीर महामारी को आपके घर ला सकता है। कोरोना के बाद चीन में hanta virus की आफत। आइए जानते हैं hanta virus से भारत को कितना खतरा है। चीन में जा चुकी है एक शख्स की जान। यह वायरस चूहों में पाया जाता है। इंसानों में इसके संक्रमण के वाकये दुर्लभ हैं क्योंकि सूरज की रोशनी में आने के बाद यह वायरस मर जाता है। एक इंसान से दूसरे इंसान में यह वायरस नहीं फैलता है। नोवेल कोरोना वायरस के बाद चीन से सामने आया एक और वायरस। साल 2008 में तमिलनाडु में फैला था यह hanta virus. 2016 में मुंबई के एक बच्चे की भी हुई थी मौत। hanta virus ने चीन में सोमवार को एक व्यक्ति की जान ले ली। नोवेल कोरोना वायरस के बाद इस वायरस के सामने आने के बाद अफरा तफरी मच गई है। जो व्यक्ति इसका शिकार हुआ वो काम करने के लिए बस से शांडोंग प्रांत लौट रहा था। उसे hanta virus पॉजिटिव पाया गया था। बस में सवार 32 अन्य लोगों की भी जांच की गई है। चीन से मामला सामने आने के बाद सवाल उठता है कि क्या भारत को इससे कोई खतरा है? जी हाँ, भारत में पहले भी इसके कई मामले सामने आ चुके हैं। साल 2008 में तमिलनाडु के वेलोर जिले में hanta virus फैला था। तब इरुला समुदाय के 28 लोग इस वायरस से संक्रमित हुए थे। ये लोग मुख्य रूप से सांप और चूहे पकड़ते हैं। 2016 में एक 12 साल के बच्चे की मौत भी हुई थी। रिपोर्ट के मुताबिक उसके फेफड़ों से ब्लीडिंग हो रही थी। ये वायरस का प्रमुख लक्षण है। ये वायरस इंसान से इंसान में नहीं फैलता है, मगर अगर कोई व्यक्ति चूहों के मल, पेशाब आदि को छूने के बाद अपनी आंख, नाक, कान और मुंह को छूता है तो उससे hanta virus से संक्रमित होने की खतरा बढ़ती है। अच्छी बात है कि सूरज की रोशनी के संपर्क में आने के बाद ये वायरस नष्ट हो जाता है। Centre for disease control and prevention के अनुसार hanta virus वायरसों की उस फैमिली के मेंबर्स हैं जो मुख्य रूप से चूहों में होते हैं। ये hanta virus pulmonary syndrome देता है। इसके अलावा haemorrhagic fever with renal syndrome भी हो सकता है। यह बीमारी हवा में नहीं फैलती।
एचपीएस के शुरुआती लक्षणों में थकान, बुखार, मांसपेशियों में दर्द, सिर दर्द, चक्कर आना और पेट दर्द शामिल है। अगर इसका इलाज नहीं किया गया तो खांसी और सांस लेने में समस्या होती है। यह बीमारी जानलेवा और सीडीसी के मुताबिक संक्रमित व्यक्तियों के मरने का आंकड़ा अड़तीस प्रतिशत है। एचएफआरसी के शुरुआती लक्षण भी ऐसे ही हैं, मगर उससे low blood pressure, acute shock और वेस्कुलर लीकेज के अलावा किडनी फेल्योर भी हो सकता है। एचपीएस इंसान से इंसान के बीच नहीं फैलता, मगर एचएफआरएस हो सकता है, हालांकि यह बेहद दुर्लभ है। एक बार फिर याद दिलाता हूँ, भारत में अब तक नोवेल कोरोना वायरस के 500 से भी ज़्यादा केस आ चुके हैं, 10 लोगों की मौत हो गई है। कोरोना से खतरे के निपटने के लिए देश के सभी हिस्सों में पूर्णतः लॉकडाउन कर दिया गया है। आज 12 बजे रात के बाद से प्रधानमंत्री ने ये आज राष्ट्र के नाम संदेश में ये जानकारियाँ दी और कहा, बीमारी से बचना है तो घरों में रहें, इसका कोई इलाज नहीं है, यही एक इलाज है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अपना ख्याल रखें, घरों से ना निकलें।